सो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे शानल पर मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहें इंजीरिंग की यार बहुत सारे बच्चे जो है वो परिशान हो रहें अब्रिविएशन को लेके क्यों क्यों क्योंकि जोसा की काउंसलिंग होने वाली है और बहुत सारे बच्चे अलग अलग नाम जो short form आ रहा है न और उनसे confused हो रहा है कि आखिर ये हैं क्या तो ये पूरी वीडियो हम discuss करने वाले हैं उन सारे abbreviations की जिनका क्या मतलब होता है in short form का full form है क्या आखिरकार और जो जोसा की counselling 2020 में use होने वाले सो दोस्तों में share जरूर कर दो भईया ताकि उनकी भी ये doubts जितने हैं वो clear हो जाए और भई चैनल subscribe करना है क्यों क्योंकि सारी जानगारी इंजिरिंग से related college, course, career सब यही मिलने वाला है और दूसरी चीज़ नीचे description box में links जो हैं आ गई हैं काय काय की आई हैं एक तो predictor गिया ह मतलब आपकी rank में क्या options आपको मिल सकते हैं उसको आप चेक कर सकते हैं प्रडिक्टर के तुरू इसके अलाबा आपके पास mentorship का भी option है जिसमें mentor होगा जो आपको guide कर देगा एक अच्छे institution के लिए क्या-क्या options हो सकते हैं वो और finally बहुत सारी course इसकी link भी आपको यहां मिल सबसे important AIR यह मैं यहां पर हाँ लिख दे रहा हूँ AIR AIR मतलब Air India नहीं है और यह सबसे important है क्यों कि इसी All India ranking कोटे पे ही आपको क्या करना है बताना है CRL rank जो है वो आपकी All India label की है क्या है कैसी है तो AIR यानि All India rank जहां भी AIR मिले उसका यही मतलब यहां जो सा counseling में होने वा या Central Board of Secondary Education CBSE हमने 12th class जो है वो पास करी हुई है बहुत सारे बच्चे हो सकते हैं जो CBSE Board के हो सकते हैं कुछ ICSE के हो सकते हैं कुछ State Boards के हो सकते हैं लेकिन CBSE जहां लिखा है मतलब वो आपका क्या है Central Board of Secondary Education यहाँ पे आपका COBSE भी है CBSE नहीं COBSE यह क्या है Council of Boards of School Education ठीक है यह important हो जाता है CRL यह सबसे important है पूरी की पूरी counseling में CRL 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 आपको मिलने वाला है यह control नहीं है यह क्या है यह common rank list है क्या है आपकी common rank list मतलब की इतने बच्चों ने पार्डी से बेट किया था और उसमें आपका इतना number है इतने number की ranking है और यही ranking important है याद रखना है CRL ranking पे इसमें आपको मिलेंगे IITs, NITs, IIITs, GFTIs चीक है और भी option हो सकते है IITs भी मिल सकते है तो यह सब मिलने के बाद अगर बच गई seat है seat है बच गई तो फिर क्या होगा हाँ वस यही होगा कि अंगला प्रक्रिया जो होगी वो C-SAP के through seat हैं भरी जाएंगी जिसको central seat allocation board कहा ज जाता है जोसा के बाद यह पूरा schedule आएगा ठीक है अभी इसकी कोई दिक्कत है नहीं लेकिन फिर भी पता होना चाहिए DS यह important है क्योंकि defense हाँ यह defense वाले बच्चे जितने हैं या उनसे related उनके related defense services यह abbreviation है DS का और इससे यह quota लगता है defense services का इसमें कुछ seats reserve होती है तो यह important ह हो जाएगा EWS तो आपको पता ही होगा है ना EWS एनी economic weaker section आर्थिक रूप से जो पिछडे हुए work है उनके लिए EWS category खुस्तों में पहले ही include करी गई है तो यह सारी चीजे याद रखना और भी है don't worry और बता दे रहा हूँ आपको यहाँ पे आपका अंगला है general general तो आपको पता ही है है ना हाँ वख्याथ GEN general general category याणने general category बिलकुल यहां तो category of the candidate के रूप में इसको general लिखा जाता है जो किसी category से बिलोंग नहीं करते वो किसी करता है वो general category से बिलोंग करते बिलकुल अगर आप OBC सी नही है SC नही है ST नहीं सी नहीं इड़मो इस नहीं है तो आप क्या हैं आप general category से belong करने वाले हैं जिसको GEN लिखा जाएगा GFTI मैंने बताई दिया है कि बहुत सारे institutions आपको मिलने वाले हैं ये government के द्वारा fund किया जाने वाले institution है तो इसलिए इनको government funded technical institution कहा जाता है ये technical institute कह देते हैं GFTI इसके अलाबा triple IT क्या है ये भी government institutions हैं जो की आपको Indian Institute of Information Technology के नाम से जाने जाते हैं triple IT उसके बाद IIT ये तो हर एक बच्चे का जितने भी जोसा की counseling अटेंड कर रहे हैं सबका खुआब यही है क्या है कि हमको बहिया IIT मिल जाए यानि की Indian Institute of Technology जी ठीक है लगबग तेईस institute है जो की आपके पार्डिसिपेट कर रहे हैं जोसा में जहां आपको admission मिलने वाला है जैब जैब तो आप जानते हैं joint admission board क्या है joint admission board इसके लाबा जे आईसी जे आईसी क्या है joint implementation committee क्या भी या यही वो committee है जो की जोसा की सारी की सारी counselling conduct करवा रही है वही committee को joint implementation committee कहा जाएगा JIC, JEE तो आपने दिया ही है advance उसके बाद आपको यह बिलने वाला है so means भी दिया है joint entrance examination को JEE कहा जाता है इनके दो round होते है एक होता है means और इसके बाद advance ठीक है so मैं ही इनी प्रक्रिया से तो निकले आप है की ने बढ़िया इसके बाद के कुछ और हम abbreviation की बात कर लें so भाई कुछ और abbreviation यह रहे आपके जोशा जोशा तो यह है यही वो counselling है जिस पे हम बात करने वाले इसको क्या गएंगे joint seat allocation authority क्या joint seat allocation authority N.E.U.T. क्या भिया N.E.U.T. N.E. मतलब North East की बात चल रही है U.T. मतलब Union Territory की बात चल रही है बिलकुल यह आपका North East and Union Territories हो जाएगा N.E.U.T. जहां लिखा हो उनके लिए ही candidates की बात चल रही है जो Union Territory के institutions हैं North East के institutions हैं उनके लिए यह यूज किया जाएगा N.I.T. आपको पता ही है National Institute of Technology क्या भिया National Institute of Technology इसके बाद जहां पर भी देखो यार होगा क्या मैं आपको बता दू जो समय है I.I.T.s तो हैं ही इन पर बिसेस फोकस किया जाएगा इनके बाद के जितने हैं चाहे वो N.I.T.s हो Triple I.T.s हो यह ना I.I.E.S.T. हो या फिर G.F.T.I.s हो ठीक है इन सब को ही क्या कहा जाएगा N.I.T. प्लस सिस्टम लिखा है ना N.I.T. प्लस सिस्टम यह जो अब्रिवेशन है यह किसके लिए है N.I.T. I.E.S.T. Triple I.T.s और अधर G.F.T.I.s इन सब को यह कहा जाएगा O.B.C. N.C.L. आपको पता ही है O.B.C. यह कैटिगरी है और इस कैटिगरी में अगर कुछ लोग हैं जिनकी एनुवल इंकम कम होती है उसको क्या बोलते है नौन क्रीमी लियर N.C.L. N.C.L. नौन क्रीमी लियर तो यह कैटिगरी ओपन सब कैटिगरी भी है क्या है Other Backward Classes में नौन क्रीमी लियर की कैटिगरी ठीक है O.B.C. N.C.L. यह पूचा जाता है और कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं तो इसलिए यह हमें लोग हैं जो कभी भभो भारत के निवासी थे अभी निकल लिये हैं हाँ बया इनको बोलते हैं O.C.I. यानि Overseas Citizen of India क्या बोलते हैं Overseas Citizen of India और दूसरा है P.I.O. यानि Person of Indian origin कई बार आपने सुना होगा कि हमाए दादा परदादा भारत के थे लेकिन वो निकल लिये बारत स हाँ और बहां उनका बिजनेस हो गया अब उनके जो रिस्तेदार हैं उनसे रिलेटेड जो लोग हैं वो क्या है Person with Indian origin कहलाते हैं हाँ और P.I.O. उनको खाहा जाता है और इन सब के लिए चुकि ये भारत से बिलों करने वाले विक्ति हैं इनके लिए कुछ ना कुछ क्या है अबर सी सिटीजन ओफ इंडिया और P.I.O. परसन ओफ इंडियन ओरीजन फिर P.W.D. कैटिगरी इंपॉर्डेंट कैटिगरी है जहां पर कुछ परसेंटेज आपको क्या होना चाहिए डिसेबिलिटी होगी तो इस कैटिगरी में आओगे और इसका भी कुछ फायदा हो जा हां यहां फायदे हो जाते P.W.D. कैटिगरी में फिर S.C. को आप सभी जानते ही हैं वे सभी के सभी स्केडूल कास्ट जिनकी हां कास्ट का शेडूल में वर्डन है कौन सी सेडूल में वर्डन है हां यह तो जाना नहीं है कौनसी सेडूल में वर्डन है हां यह तो जाना न याद से रखनी है और ये सारे के सारे abbreviations यहाँ जो सा counseling में use होने बाले हैं तो भईया इनको आपको पता होना चाहिए ताकि गलतियां हम ना करें और दोस्तों को भी इसको share कर देना है ताकि उन्हें भी पता चल जाएगी आखिर यह abbreviation का क्या मतलब है ताकि बार-बार हमें परिशानी ना हो और बाकी यह तो हम हैं आपके लिए सारी जानकारी देने के लिए इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े हैं नीचे description box में आप जाएं आपको predictor की link मिल जाएगी जहां आपकी ranking में क्या options आप चूज कर सकते हैं यह जानकारी हो जाएगी इसके अलावा mentorship के programs भी है जहां एक mentor होगा जो आपको guide करेगा एक अच्छे institution के लिए और साथी साथ बहुत सारे counselling courses भी आपको वहाँ available हैं तो जल्दी जाएए जल्दी जाएए पहले आएए पहले पाईए वाला काम है और भाईया बस इसके साथ ही हम यहाँ वीडियो समाप करेंगे अंगली वीडियो में अंगली जाटगारी के साथ मिलेगे तब तक के लिए जाहें